Hello dear students, welcome back to my YouTube channel. Today we start with question number 4. Which of the following are APs? If they form an AP, find the common difference D and write three more terms. इस क्वेश्चन में बच्चों हमें सबसे पहले ये बताना है कि कौन सी एपीज होंगी और वे एपी हैं तो हमें उनका कॉमन डिफरेंस फाइंड आउट करना है और फिर तीन टर्म्स आगे और बतानी है हमें। पहला पार्ट है टू फोर एट सिक्सटीन। तो बच्चों हमें ये बताना कि एपी होगी या नहीं होगी। तो एपी फाइंड आउट करने का, पता लगाने का सबसे आसान इजी जो मेथड यही है कि आप पहले ये देख लें कि इनकी दो टर्म्स के बीच में कॉमन डिफरेंस हर बार सेम आ रहा है या नहीं आ रहा। अगर कॉमन डिफरेंस हर बार सेम है तो एपी होगी, अदरवाइज एपी नहीं होगी। तो यहाँ पर सबसे पहले हम डी निकालते हैं। डी हमारे पास है फोर माइनस टू, डी हो जाएगा four minus two second term minus first term, that is equal to two. फिर निकालते हैं हम common difference, third term minus second term, eight minus four, that is equal to four. अब यहाँ पर कॉमन डिफरेंस दोनों केस में क्या है, अलग अलग है, डिफरेंट है। कॉमन डिफरेंस दोनों केस में सेम नहीं है, तो हम कहेंगे कि this is not an AP. तो ये एक एपी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि एपी होने के लिए कॉमन डिफरेंस हर बार सेम होना चाहिए। यहाँ पर कॉमन डिफरेंस क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है। सेकंड पार्ट है, तो यहाँ सबसे पहले हम कॉमन डिफरेंस चेक करते हैं। कॉमन डिफरेंस पहले निकालेंगे हम second term minus first term, क्योंकि कॉमन डिफरेंस वही होता है दो कंसेक्यूटिव टर्म्स के बीच का difference. A two minus A one, second term minus first term, second term है five by two minus first term है टू, इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे इसमें से तो हमारे पास आएगा वन बाई टू। इसको हम डी वन कह सकते हैं, फर्स्ट डिफरेंस। यहाँ पर भी आप D one first difference second difference इस तरह से लिख सकते हैं। अब निकालेंगे हम D two second difference, third term minus second term, third term है थ्री, सेकंड टर्म है फाइव बाई टू, इनका डिफरेंस करेंगे टू एलसीएम आएगा, six minus five that is equal to one by two. यहाँ पर भी डिफरेंस क्या है वन बाई टू। आप आगे भी एक और चेक कर सकते हैं अगर चेक करना चाहें तो। D three A four minus A three, fourth term minus third term, fourth term है सेवन बाई टू, थर्ड टर्म है थ्री, डिफरेंस हमारे पास आएगा seven minus six one by two. तो यहाँ पर तीनों ही केस के अंदर जो कॉमन डिफरेंस है वो सेम है। तीनों ही केसेस में कॉमन डिफरेंस क्या है, सेम वन बाई टू। तो हमारा कॉमन डिफरेंस डी हो जाएगा one by two. Common difference सब केस में अगर सेम है तो ये एपी होगी। This is an AP. AP है, इसकी हमें अगली तीन टर्म्स फाइंड आउट करनी है। तो बच्चों जब भी आपको कोई टर्म निकालनी हो तो पहले वाली टर्म के अंदर हम कॉमन डिफरेंस को ऐड कर देते हैं। अगर आपको कोई भी टर्म फाइंड आउट करनी हो तो उस टर्म के अंदर कॉमन डिफरेंस ऐड करके हम अगली टर्म को फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ पर हमें टर्म दी हुई है फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। हमें फिफ्थ टर्म बतानी है ए फाइव। फिफ्थ टर्म कैसे निकालेंगे, जो फोर्थ टर्म इससे पहले वाली टर्म उसके अंदर ऐड कर देंगे कॉमन डिफरेंस, ये हमारे पास हो जाएगी फिफ्थ टर्म। सिक्स टर्म निकालने के लिए उससे पहले वाली टर्म फिफ्थ टर्म में ऐड कर देंगे कॉमन डिफरेंस। सेवन्थ टर्म निकालेंगे हम तो उससे पहले वाली सिक्स टर्म के अंदर कॉमन डिफरेंस को ऐड कर देंगे। इस तरह से हम मनमर्जी जो भी चाहें वो टर्म फाइंड आउट इजीली कर सकते हैं। तो यहाँ पर फिफ्थ टर्म हो जाएगी, फोर्थ टर्म हमारे पास है seven upon two plus common difference one by two, that is equal to seven plus one, eight by two four. Six term, fifth term plus D, fifth term हमारे पास आई है फोर प्लस डी है one by two, that is equal to eight plus one nine by two. Seventh term हो जाएगी six term plus common difference. Six term हमारे पास है नाइन अपॉन टू, अभी हमने फाइंड आउट की है, डी है वन बाई टू, एलसीएम टू आएगा nine plus one ten upon two, that is equal to five. तो हमारी तीन नेक्स्ट टर्म हो जाएंगी four, nine upon two and five. Third part है minus one by two minus sorry minus one point two minus three point two minus five point two and minus seven point two. सबसे पहले हम कॉमन डिफरेंस चेक करेंगे। यहाँ पर common difference D equal to A two, first common difference A two minus A one, second term है minus three point two minus A one first term minus one point two, that is equal to three point minus three point two plus one point two, ये हमारे पास आ जाएगा माइनस टू पॉइंट ज़ीरो या टू, ये आएगा। नेक्स्ट कॉमन डिफरेंस निकालेंगे हम D two, third term minus second term. Third term हमारे पास है minus five point two minus second term है minus three point two, that is equal to minus five point two plus three point two, ये हमारे पास आएगा माइनस टू पॉइंट ज़ीरो। इसी तरह हम डी थ्री फाइंड आउट कर लेंगे। डी थ्री हो जाएगा A four minus A three, A four है minus seven point two minus third term minus five point two, that is equal to minus seven point two plus five point two, that is equal to minus two point zero. तो यहाँ पर बच्चों हर बार कॉमन डिफरेंस क्या है, सेम है, माइनस टू है। So this is an A P and common difference D is equal to minus two point zero या माइनस टू। अब हम फाइंड आउट करेंगे नेक्स्ट थ्री टर्म्स, यानी कि फिफ्थ टर्म, फोर्थ टर्म में दे रखी है, फिफ्थ टर्म हमारे पास हो जाएगी fourth term plus common difference, sixth term हो जाएगी fifth term plus common difference, similarly seventh term हो जाएगी sixth term plus common difference. Fourth term हमारे पास है minus seven point two plus common difference, common difference है माइनस टू पॉइंट ज़ीरो, ये हमारे पास आ जाएगा minus seven point two minus two point zero, that is equal to minus nine point two. Six term, fifth term plus common difference, fifth term हमने फाइंड आउट की minus nine point two plus minus two point zero, ये आपके पास आएगा minus eleven point two. Similarly seventh term, sixth term plus D, sixth term हमने फाइंड आउट किया minus eleven point two plus D है माइनस टू पॉइंट ज़ीरो, ये आपके पास आएगा माइनस थर्टीन पॉइंट टू। ये हो जाएंगे हमारी next three terms. Fourth part है minus ten, minus six, minus two and two. सबसे पहले हम कॉमन डिफरेंस डी वन निकालेंगे, first difference, second term minus first term, that is equal to minus six plus ten, four. Difference check करते हैं एक और, D two second difference, common difference, third term minus second term, minus two minus minus six, third term minus second term, that is equal to minus two plus six, four.
Similarly D three, fourth term हमारे पास है टू माइनस थर्ड टर्म है minus two, two plus two four. यहाँ पर भी कॉमन डिफरेंस तीनों केसेस में क्या है, सेम है फोर, ये ए पी होगी। So this is an AP. अब हमें next three term find out करनी है, वेरी सिंपल। फिफ्थ टर्म होगी हमारी A five, A four plus D. Six term हो जाएगी fifth term plus common difference. Seventh term होगी sixth term plus common difference. Fourth term हमें गिवन है टू, डिफरेंस कॉमन हमारे पास है फोर, सिक्स। सिक्स टर्म होगी fifth term plus D, fifth term हमने फाइंड आउट की है six plus D common difference two eight. यहाँ पर लिख देंगे हम डी बराबर है फोर, सॉरी डी हमारा फोर है, डी कितना है फोर, तो six, fifth term plus common difference six plus common difference है फोर, टेन आएगा ये। सेवन्थ टर्म हो जाएगी six term plus D, six term हमारी है ten plus D common difference four, fourteen. तो नेक्स्ट थ्री टर्म हो जाएंगे six, ten and fourteen. Fifth part है बच्चों, वेरी सिंपल है। यहाँ पर आपको इसको अंडर रूट को देख करके, स्क्वायर रूट को देख करके घबराना नहीं है बिल्कुल भी, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। एक एक पॉइंट को हम अच्छे से क्लियर करेंगे और आपको ये बाकी क्वेश्चन की तरह, बाकी पार्ट्स की तरह ये भी पार्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम फाइंड आउट करेंगे D common difference, second term minus first term. Second term है three plus under root two minus first term हमारे पास थ्री, डिफरेंस करेंगे हमारे पास आएगा under root two. Second difference D two, third term minus second term, that is equal to three plus two root two minus three minus root two, cancel, two root two minus root two, यहाँ पर टू रूट टू, यहाँ पर वन रूट टू है, ये बचेगा वन रूट टू यानी कि रूट टू। तो हमारे यहाँ पर दोनों ही डिफरेंस क्या है, सेम है, root two root two, D one is equal to D two, तो ये हो जाएगा A P. So this is an A P and common difference with common difference लिख देंगे हम, common difference D equal to under root two. अब हमें next three term find out करनी है।
A four, fourth term हमारे पास है three plus three under root two plus common difference D under root two, ये आएगा हमारे पास three plus three root two one root two four root two, ये हो जाएगा। Six term, fifth term plus D, fifth term हमने फाइंड आउट की अभी, three plus four root two plus D है under root two, three plus four root two one root two five root two. Seventh term, sixth term plus D, sixth term है three plus five under root two plus D, common difference root two, that is equal to three plus five root two one root two six root two. ये हमारी नेक्स्ट थ्री टर्म्स हो जाएंगी। सिक्स्थ पार्ट है, तो यहाँ पर हम सबसे पहले कॉमन डिफरेंस डी वन निकालेंगे। Second term minus first term, zero point two two minus zero point two, that is equal to zero point zero two, ये आएगा हमारे पास। डी टू कॉमन डिफरेंस निकालेंगे सेकंड हम, third term minus second term, third term है zero point two two and two minus second term है zero point two two, that is equal to ये हमारे पास आ जाएगा zero point zero zero two. तो यहाँ पर दोनों डिफरेंस क्या हैं, अलग अलग हैं, डिफरेंट हैं। So this is not an A P, ये पी नहीं होगी क्योंकि यहाँ पर कॉमन डिफरेंस क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है, सेम नहीं है। सेवन्थ पार्ट है zero minus four minus eight minus twelve, D one निकालेंगे common difference, second term minus first term, second term है माइनस फोर, फर्स्ट टर्म है zero minus four, D two third term minus second term minus eight minus second term minus four minus eight plus four that is equal to minus four. तो यहाँ पर भी कॉमन डिफरेंस क्या है, सेम है, तो ए पी हो जाएगी, this is an A P. Common difference हमारे पास है D is equal to minus four. Next three term find out करेंगे हम, फोर्थ टर्म में गिवन है, फिफ्थ टर्म निकालेंगे। फोर्थ टर्म है minus twelve plus D minus four minus sixteen. Fifth term है minus sixteen plus D minus four minus twenty. Seventh term, sixth term plus D, sixth term है minus twenty plus D minus four minus twenty four. ये हमारी नेक्स्ट थ्री टर्म्स हो जाएंगे।
एट्थ पार्ट है minus one by two, minus one by two and minus one by two. यहाँ पर हमारे पास डी वन हो जाएगा, फर्स्ट जो कॉमन डिफरेंस है, first second term minus first term, that is equal to minus one by two plus one by two, zero. D one हमारे पास जो कॉमन डिफरेंस आया वो ज़ीरो है। नेक्स्ट हम डी टू चेक करेंगे common difference, third term minus second term, third term है minus one by two minus second term minus one by two, that is equal to minus one by two plus one by two. यहाँ पर भी कॉमन डिफरेंस कितना है, ज़ीरो, तो हर बार कॉमन डिफरेंस सेम है। So this is an A P. Fourth term है हमारे पास minus one by two plus D, common difference D हमारे पास है zero, minus one by two. Six term minus one by two plus D zero, minus one by two. Seventh term minus one by two plus zero, minus one by two. हर एक term minus one by two ही आएगी इसके अंदर। नाइन्थ पार्ट है वन थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन। सबसे पहले हम डी वन निकालेंगे common difference, second term minus first term that is equal to two. D two another common difference, third term minus second term nine minus three six. यहाँ पर बच्चों देखो दोनों ही कॉमन डिफरेंस क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है, not same. So this is not an A P, not an A P because common difference is not same. Tenth part है A two A three A four A. D one हमारे पास हो जाएगा second term minus first term two A minus A that is equal to A. D two third term minus second term three A minus two A A. Common difference same है, यहाँ पर कॉमन डिफरेंस हमारे पास है ए, दोनों ही केस में कॉमन डिफरेंस सेम है। So this is an A P. Fourth term given है, फिफ्थ टर्म निकालेंगे, fourth term plus D. Six term हो जाएगी fifth term plus common difference. Similarly seventh term is equal to sixth term plus common difference. Fifth term हो जाएगी fourth term plus D, four A plus D, D हमारे पास है A, five A. Six term हो जाएगी fifth term plus D, five A plus A, six A. Seventh term six A plus D A, seven A. ये हमारी नेक्स्ट थ्री टर्म्स हो जाएंगी। नेक्स्ट पार्ट है A A square A cube A four. तो यहाँ पर हमारे पास D one second term minus first term A, A square minus A that is equal to A square minus A, ये रहेगा। D two Second common difference third term minus second term, a cube minus a square, ये भी हमारे पास ए स्क्वायर कॉमन लेंगे तो ए माइनस वन, यहाँ पर हम कॉमन लेते हैं अगर ए ए माइनस वन, तो दोनों ही कॉमन डिफरेंस क्या है, डिफरेंट डिफरेंट हैं। So this is not an AP.